नमस्कार दोस्तों, ये एक छोटी सी सरल सरल पहेली व्हाट्सएप पे लगातार घूम रही है। इसका आंसर निकालते हैं आज। तो पहेली किस प्रकार है, एक सरल लेकिन उलझाने वाली पहेली है ये। तो शुरू करते हैं। <clears throat> एक औरत ने एक दुकानदार से साढ़े तीन सौ रुपये का घर का सामान खरीदती है, ठीक है। दुकानदार बिना कोई लाभ कमाए सामान बेच रहा है, लेकिन उसको मतलब उसमें कोई लाभ नहीं हो रहा है। उसके बाद कहता है कि औरत उसे दो हज़ार का नोट देती है और दुकानदार दो हज़ार का छुट्टा दूसरी दुकान से लाता है। उसके पास खुले नहीं होते हैं, दूसरी दुकान से दो हज़ार का खुला कराने जाता है वो, जिसमें से साढ़े तीन सौ रुपये अपने पास रखकर और सोलह सौ पचास रुपये औरत को दे देता है। बाद में दूसरा दुकानदार दो हज़ार का वही नोट लेकर उसके पास आता है और नकली बताकर अपने दो हज़ार रुपये असली ले जाता है। तो अब दुकानदार को कितना नुकसान हुआ ये पूछा गया है। इसने ऑप्शन भी चार पांच दिए हैं, साढ़े तीन सौ रुपये, साढ़े सोलह सौ, साढ़े तेईस सौ, साढ़े छत्तीस सौ, चार हज़ार, और इनमें से अगर कोई और भी है तो भी बता सकते हैं आप। तो आप सोचिए इसका आंसर क्या आएगा। देखिए इसको सॉल्व करते हैं। एक औरत ने दुकानदार से, दोबारा से पढ़ते हैं इसको, साढ़े तीन सौ रुपये का घर का सामान खरीद लिया, ठीक है, और उसने दो हज़ार का नोट दिया। दुकानदार के पास दो हज़ार का नोट नहीं है खुला, तो उसने दूसरे दुकानदार से लाया वो दूसरे से, जिसमें से उसने साढ़े तीन सौ रुपये सामान के रख लिए और सोलह सौ पचास रुपये औरत को दे दिए। यहाँ तक क्लियर है, यानी कि उस दुकानदार को यहाँ तक कोई नुकसान नहीं है। जिस दुकानदार से वो लाया था उसमें से उसने साढ़े तीन सौ अपने सामान के रख लिए और साढ़े सोलह सौ वापस दे दिए उस औरत को। अब जो उलझन है वो यहाँ पे आती है। बाद में दूसरा दुकानदार दो हज़ार का वही नोट लेकर उसके पास आता है और नकली बताकर अपने दो हज़ार रुपये ले जाता है। तो वो नकली नोट लाया और दो हज़ार उस दुकानदार से ले गया। तो जो नुकसान हुआ उस दुकानदार को वो उसी दो हज़ार रुपये का हुआ है जो दूसरा दुकानदार उससे नकली बताकर ले गया है। तो इस जो क्वेश्चन का आंसर है वो सिर्फ दो हज़ार रुपये ही है, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। एक बार और आपको बता देता हूँ। देखिए, उस औरत ने साढ़े तीन सौ रुपये का सामान लिया और दो हज़ार का नोट दिया, तो वो दुकानदार दूसरे दुकानदार से दो हज़ार का खुला करवा के लाया, उसमें से साढ़े तीन सौ रुपये ने सामान के रख लिया अपने पास और साढ़े सोलह सौ रुपये उस औरत को दे दिए। यहाँ तक बिल्कुल क्लियर है, किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है, ना दुकानदार को नुकसान हुआ है ना उस दूसरे दुकानदार को हुआ है। लेकिन जब वो दूसरा दुकानदार दो हज़ार का नोट वही नोट लेकर आता है, नकली बताता है और दो हज़ार रुपये असली ले जाता है, तो उस दुकानदार का दो हज़ार का नुकसान उस टाइम होता है, उससे पहले उसका कोई नुकसान नहीं है। तो इसका आंसर है दो हज़ार रुपये।
ये इसका आंसर है क्लियर। ऑप्शन में भी नहीं दिया गया है ये, लेकिन ये बहुत ही उलझाऊ पहेली बन गई है सिर्फ इसके कारण कि वो दूसरा दुकानदार नकली बताकर उससे ले जाता है। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन के लिए आप हमारा चैनल को देखते रहिए और सब्सक्राइबर कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।